गुड मॉर्निंग, मेरा नाम सज्जाद अंसारी है। आज मैं आपको बताऊंगा, जैसे कहते हैं ना, हर एक चीज़ का एक ज़माना आता है, यानी आज तुम्हारा वक्त है, हाँ, आज आप उनका वक्त है, कल मतलब मेरा वक्त चला गया। इसी तरीके से आज का जो वक्त है किसका है? नेटवर्किंग का है। नेटवर्किंग का ये समय है, सीखो और सिखाओ। मतलब सीखने में भी इनकम है, सिखाने में भी इनकम है, और जितना चाहो उतना कमा भी सकते हो आप। ज़माना नेटवर्किंग का है, सीखो और सिखाओ, जितना चाहो उतना पैसे कमाओ। अब ये कैसे हो सकता है जनाब? मतलब सीखने में भी और सिखाने में भी पैसा मिलता है, और नेटवर्किंग करते हैं तो उसमें तो मिलता ही मिलता है। ये बहुत अच्छी बात है। अब मैं आपको पूरी बात बताना चाहता हूँ। देखिए, बहुत सारे लोग सपने देखते हैं। क्या देखते हैं? सपने देखते हैं। पर सपने को किस तरीके से देखना चाहिए उसके बारे में बताता हूँ। याद रखना, सपने तुम्हारे हैं। आपने सपने तो देखे, पहले नंबर पे तो बहुत सारे लोग सपने ही नहीं देखते। उसे पूछो तुम्हारा क्या है, गोल क्या है, लक्ष्य क्या है, तुम्हारा आगे का प्लान क्या है, नहीं बताते। मैं अपने बच्चों से भी पूछता हूँ, जो मेरे पास बच्चे पढ़ते हैं, कि तुम ये जो पढ़ रहे हो उसका मत, मतलब क्या है, मकसद क्या पढ़ने का, इसका क्या मकसद है? तो कुछ बच्चे बोलते हैं कुछ नहीं बोल पाते, कर अभी हमने सोचा ही नहीं। देखो, वो अभी तक सोचा ही नहीं है और पढ़े चले जा रहे हैं, और बारहवीं पास कर चुके हैं, फिर भी उनसे पूछो तो कह रहा अभी हमने सोचा ही नहीं, बिना सोचे समझे वो जा रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, वो कभी भी किधर भी फिसल सकता है। अगर बचपन से ही एक लक्ष्य लेके चला तो उस विषय पे वो अच्छी तरीके से मेहनत करेगा, एक ही सब्जेक्ट पे। क्यों? उसी का वो मास्टर बनेगा, मास्टर की डिग्री लेगा, पीएचडी करेगा। तो एक लक्ष्य होता है। तो तो कहते हैं कि तो पूरा भी तुम ही करोगे। जब आप सपने देख लोगे तो उस पर आप लग जाओगे, लग जाओगे तो आप पूरा करोगे। नहीं हालात तुम्हारे हिसाब से होंगे न लोग। मतलब अब बहुत बड़ी कठिन परेशानियां हैं। क्या है परेशानी? कि मतलब ये कहने का, जब आप अपने सपने पूरे करने निकलोगे तो इसमें आपके बहुत सारी वो चीज़ें मिलेगी। क्या मिलेंगे? परेशानियां। और यानी जितनी भी तरह का सोचें आपको परेशानियां आएंगी। यही आपका सफलता का राज होगा। जिस सफलता पाने के रास्ते पे चले हो और उसमें परेशानियां ना आए तो आगे आप गिर सकते हो। आगे गिर सकते हो मतलब ज़्यादा देर आप टिक नहीं सकते, क्योंकि जो नीचे से और धीरे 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 ऊपर चढ़ता है, परेशानियों को झेलते हुए, डर, कभी उसको डर लगता है, कभी चींटी काट लेता है, कभी खरोच आ जाता है, कभी लोढ़ा कर नीचे आता है, चोट लगता है, फिर चढ़ता है। तो इस तरीके से जब जो इंसान चढ़ता है तो उनको उस रास्ते का <clears throat> तजर्बा हो गया, और तजर्बा होने के बाद वो उस रास्ते का एक लीडर बन गया और एक मास्टर बन गया, एक हीरो बन गया। ये हमारा परेशानियों में जाने से ऐसी हमें मिलती है। क्या मिलती है? ऐसे हमें अनुभव मिलते हैं, तजर्बे। अब आप सफल हो गए, शिखर पे पहुंच गए, अब आपकी खुशी का ठिकाना नहीं। और अब आप लोगों को देखेंगे तो एक दूसरी निगाह से देखेंगे और ये सोचेंगे कि मैं इस तरीके से यहाँ तक पहुँचा और आप लोगों को भी यूं ही परेशानियाँ उठाते हुए आना है। अगर वाकई में आप सपना देख रहे हैं, हाँ, और सपना भी क्या है, आप ही को पूरा करना है, और इसमें हालात भी तुम्हारे हिसाब से होंगे और ना लोग होंगे। मतलब समझ रहे हैं ना मेरा कहने का। अच्छा, दूसरी बात, ज़माना आज किस चीज़ का भाई? आज नेटवर्किंग का। तो यहाँ आओ, सीखो और सिखाओ और पैसे कमाओ। मिसाल के तौर पे मैं आपको डीएक्सन के बारे में बता रहा हूँ। डीएक्सन कंपनी बड़े बड़े लीडर को ट्रेनिंग के लिए बुलाते हैं तो उसको पैसे भी देते हैं। देखो, सिखाने में पैसे मिल रहे हैं। और जब पहले हम सीखते थे तो वहाँ हमें वो हुनर मिलते थे, उनकी बातों को सीख कर फिर हम फील्ड में जाते थे। फील्ड में जाने के बाद उस हिसाब से, उनके हिसाब से हम काम करते थे, तो हमें वहाँ फील्ड में पैसा मिलता था। तो सीखने में भी पैसा मिला और जब वो उस लायक बन गए, अब वो सिखाने लग गए, उसकी नेटवर्किंग अच्छी खासी बढ़ गई, तो अब सिखाने में भी पैसे मिले। तो सही कहा किसी ने, सीखो और सिखाओ और जितना चाहो पैसे कमाओ। ये है आज इस ज़माने में अभी का जो करंट का है, क्योंकि सरकारी नौकरियाँ या प्राइवेट नौकरियाँ इतनी है ही नहीं जितना आज इंसान है। दूसरी बात, हम लोगों ने इतनी महंगाई बढ़ा रखे हैं, हर चीज़ में फजूल खर्चा बढ़ा दिए हैं। शादी का ले लीजिए या पार्टी सार्टी, आजकल तो एक न्यू फैशन बर्थडे आ गई, बर्थडे बर्थडे में भी इतने खर्च कर लेते हैं शहर वाले अमीर लोग, जो कि गांव में देहात में एक यानी दो लड़कियों की शादी हो जाती उतने ही पैसों में, और आज क्या सिर्फ बर्थडे में उड़ा देते हैं। तो क्या है ये ये फजूल खर्ची तो है। अब उसका देखा देखी मिडिल क्लास भी करने लग गए। अब मिडिल क्लास वाले क्या होगा, अब वो मेहनत ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे और वो नाजायज़ जायज़ कुछ नहीं देखेंगे, वो पैसे देखेंगे। फिर उसके बाद फैशन आ गया घर का। घर में ज़मीन पे भी इंसान सो सकता है, जो गरीब है वो सो सकते हैं, गांव में अभी भी सोते हैं, ज़मीन में सो सकता है, ओके, मगर नहीं है डबल बेड चाहिए, ओके। कपड़े भी हम रख सकते हैं यूं ही तीन चार जोड़ी रख के, और पहले धागे होते थे उसे बांध लटका देते थे, ओके, या बॉक्स होते थे, बॉक्स में रख लेते थे। आज तो अलमारी चाहिए, एक नहीं डबल डबल तीन तीन अलमारियाँ। अच्छा जी, पहले चप्पल एक होते थे, एक या दो, और आज तो इतनी सारी चप्पल होती है, चप्पलों की एक पूरा अलमारी ही लेनी पड़ जाती है। अच्छा जी, और आपको मैं क्या बताऊं, इतनी फजूल खर्चे हम लोगों ने बढ़ा दिए हैं, आज पैसा कमाना मुश्किल हो रहा है, इसलिए आज मार ज़्यादा हो रहा है। तो इसलिए कहते हैं कितनों को आप, कितने खर्चे आप नौकरी करके पूरे कर सकते हैं। सरकारी तो धीरे धीरे ख़त्म हो रही हैं, अब प्राइवेट प्राइवेट वाले आप जब एक लाख रुपए महीने का इनकम दोगे कमा के, तो उनमें से आपको पंद्रह से बीस हज़ार देंगे। इतने बेवकूफ़ थोड़ी कंपनी वाले कि आप दस हज़ार का काम करो और आपको सैलरी बीस हज़ार की मिलेगी, नहीं, ऐसा कभी नहीं, सोच भी नहीं सकते। और इतना यूज़ करेंगे, इतने परेशान करेंगे आपको, आपको मजबूरी में करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप <clears throat> freedom नहीं चाहते, आप नौकर बनना चाहते हैं, शुरू से ही नौकर बनना चाहते हैं। तो क्या करें, तो, तो नौकर हैं तो नौकरी ही तो करेंगे आप, तो गुलामी ही तो करेंगे। आज हम समझा रहे हैं फ्रीडम से, आज़ादी से काम करो। क्या काम करो? नेटवर्किंग का। और यहाँ पे आपको मिलता है हर तरह का आज़ादी नेटवर्किंग में। जितना चाहो पैसे कमाओ, सीखो सिखाओ और जितना चाहो पैसे कमाओ। ये आपको लगेगा यार ये तो यूं ही बकता रहता है, सिर्फ मैं ही यूं ही नहीं बकता, हज़ारों लोग हैं आज यूं ही बक रहे हैं।
आपने कभी सोचा है कि यूं ही जो बक रहे हैं इसको बकने का कुछ मिल रहा होगा? तो बिल्कुल सही कहा, ये जो हम बक रहे हैं इस बकने में भी हमें पैसा मिलता है। वो कहेंगे कैसे? और अभी तो हमें मिल रहे हैं दो प्रकार के इनकम, एक ऐड से, इस वीडियो को सुनने के बाद जो मेरे से कांटेक्ट करते हैं वो डीएक्सएन प्रोडक्ट एमआरपी पे बेच कर, क्योंकि हमारे पास महीने का कई ऑर्डर आते हैं, हफ्ते में कई हमें बुक करने पड़ते हैं, स्पीड पोस्ट पार्सल, हमारा काम ही यही है कि हम वीडियो बनाते हैं और डीएक्सएन के प्रोडक्ट हम बेचते हैं, खोजाती कंपनी के प्रोडक्ट बेचते हैं और लोग मंगाते हैं। और इस वीडियो को सुनते हैं आप, जिससे ऐड आता है उस ऐड से भी पैसा आता है। तो मुझे दो दो बातें हो गई, बकने से दो फ़ायदा हो गया ना, तो हम क्यों ना बकूँ। इसलिए जनाब सीखो और सिखाओ, जितना चाहो उतना पैसे कमाओ। क्या आप चाहते हैं कि मैं पैसे कमाऊँ? तो आपका welcome है। अब कहेंगे हमें क्या करना पड़ेगा जनाब? बस आपको ओनली टू काम करना पड़ेगा, केवल दो काम। पहला, डीएक्सएन के प्रोडक्ट मंगाइए हमारे से। दूसरा, उस प्रोडक्ट को खुद भी यूज़ करना है और लोगों में ज़्यादा से ज़्यादा फैलाना है, बेचना है, बताना है। अगर आप ये दो काम कर लेते हैं और तीन हज़ार रुपये का प्रोडक्ट एक महीने में सेल कर लेते हैं तो वेरी गुड, आपने फर्स्ट स्टेटस पार कर दिया, फर्स्ट। अब क्या करना है, अब दूसरे महीने में डबल उसका प्रोडक्ट खरीदना, यानी छः हज़ार का। अब छः हज़ार का प्रोडक्ट लेके आपको वो खुद भी यूज़ करना है और बेचना भी है। उसके बाद आपका क्या होगा, थर्ड स्टेटस आएगा आपका, थर्ड पॉइंट आपका ये नंबर आएगा, तीसरा नंबर, कि तीसरे महीने में आपको नौ हज़ार रुपये का प्रोडक्ट खरीदना है और उस नौ हज़ार के प्रोडक्ट को लेके वो खुद यूज़ करना है और मार्केट में यूज़ कराना है। तीन महीने के बाद अब जिन जिन लोगों ने प्रोडक्ट लिया उनसे पूछिए कि जनाब इस प्रोडक्ट से आपको क्या लाभ मिला और कैसा महसूस कर रहे हैं। तो वो बंदा कहेगा इस साबुन को लगाने से, इस चाय को पीने से, इस टूथपेस्ट से हमें अभी तक इतना सा रिजल्ट मिला है। का बल्ले बल्ले, खुश आमदीद, welcome है आपका। कैसे आपको थोड़ा लाभ मिला, ये अभी शुरुआत है, बस इसे कंटिन्यू करते रहिए साल भर। अगर आप वाकई में आप चाहते हैं, आपके अंदर शक्ति है प्राप्त करने का, क्या डीएक्सएन के प्रोडक्ट के लाभ प्राप्त करने का आपके अंदर अगर तमन्ना है, तो आप इसको साल भर कीजिए। अब कुछ लोग कहेंगे यार ये तो बहुत महंगे हैं, तो अब कहना जनाब मैं आपका महंगा नहीं, अब मैं डिस्काउंट भी दिलाना चाहता हूँ, क्योंकि क्योंकि आप मेरा बहुत ही प्यारा कस्टमर हैं आप। वो कहेंगे कैसे? क्योंकि आपने तीन महीने लिया ना हमारे से प्रोडक्ट, इसलिए कंपनी की तरफ से आपको एक स्कीम मिलता है। क्या स्कीम है जनाब? उनको ले जाना है स्टॉक पॉइंट में, घर घर पे नहीं ये सब काम करना, स्टॉक पॉइंट पे लेके जाना है और स्टॉक पॉइंट वाले से बोल देना है कि आपको थोड़ा सा कंपनी के प्रोडक्ट और मार्केटिंग प्लान के बारे में बताना है कि ये स्कीम आपकी तरफ से। मार्केटिंग प्लान पूरी बताइए ए टू जेड, एक लाख रुपया महीने तक इनकम कमाने का या नहीं, उस आदमी के लेवल के हिसाब से कि इसके अंदर कितना क्षमता है, उसे पूछ लीजिए कि आप महीने के मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा कितना इनकम चाहते हो।
क्योंकि जो छोटे लोग होते हैं ना, तो वो ये चाहते हैं अरे हमें तो बीस हज़ार पच्चीस हज़ार मिल जाए बस यही मेरे लिए काफ़ी है। तो उतने ही का प्लान बताना, क्यों वो, वो हजम कर जाएंगे। अगर आपने दो लाख ढाई लाख आएगा, क्योंकि उनको दिमाग में इतनी तक है ही नहीं, इसके दिमाग विकास ही नहीं हुआ अभी तक। तो पहला तो उनको ये पूछना है कि बताइए आपको हर महीने कितना इनकम यानी पैसे आ जाए जिससे आपका खर्चा पानी सब सही हो जाए। और साल में आप अगर विदेश घूमना चाहते हैं, इच्छा है, पूछ लीजिए, तो कितना आपको मिलना चाहिए पैसे टोटल जोड़ के बताए, उतने लेवल तक डीएक्सएन मार्केटिंग प्लान बता दीजिए कि आप इतने लोगों को यूं करके आप लाओगे, प्रोडक्ट खुद यूज़ करोगे। जैसे आपने तीन महीना यूज़ किया, अब आपको ये स्कीम मिल रहा है डीएक्सएन की तरफ से, आपको अब छः से पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा आज से। और इसी तरीके से तीन महीने आपको यूज़ करने के बाद और यूज़ कराने के बाद आपको यहाँ आना है उन सबको लेके, फिर उसको भी यही स्कीम आपको बताना है और मेरे ज़रिए से भी और आप भी खुद भी। तो इस तरीके से हर तीन महीने में आपके जो कस्टमर यानी डिस्ट्रीब्यूटरशिप आपके नीचे आएंगे और ये सिलसिला चलता रहेगा, चलेगा। जैसे कि जुबेदा खातून ने बोला कि मैं पच्चीस हज़ार महीने का इनकम कैसे करें, कैसे आए डीएक्सन में, बस यही काम करना है आपको, समझ गए कि पहले महीने में तीन हज़ार के, दूसरे महीने में छः हज़ार, तीसरे महीने में नौ हज़ार, और ये सारे प्रोडक्ट उन लोगों को बेचना है, उन लोगों को बेचना है जो डीएक्सन में नहीं है। तीन महीने के बाद उनको उनसे मतलब रिजल्ट लेना है, उनकी सोच मतलब रिपोर्ट लेनी है। जो उनमें से ये कहे कि मुझे आगे और खाना है मगर ये महंगा है, तो उनको यहाँ लाना। और जो खाना चाहता है और वो कहे कि अगर ये फ्री में आपको मिल जाए तो क्या कैसा रहेगा, कहे बहुत अच्छा, तो उनको भी यहाँ लाना है। जो डिस्काउंट पे लेकर खाना चाहता है उनको भी लाना है। तो ऐसे लोगों को यहाँ लाना। एक आदमी कहेगा मुझे ये प्रोडक्ट नहीं चाहिए, क्यों? क्योंकि इससे हमें कोई लाभ ही नहीं मिला। तो उनको कहना कि मेरे तरफ से आपको एक गुड न्यूज़ है। क्या गुड न्यूज़ है? अब आज से आप डीएक्सन के प्रोडक्ट नहीं खाएंगे। कहाँ? तो इसके बदले में आप कौन सी प्रोडक्ट खाएंगे? चाय, कॉफ़ी, साबुन जो आप दे रहे थे उसी के पूछिए, तो बताएंगे ये वाली, ओके चलो लाओ वो वाला। उसमें जो लिखा होगा टॉयलेट सोप, दिखा दीजिए भैया ये तो टॉयलेट सोप यूज़ करने जा रहे हैं अब आप, आप इससे पहले तो हमारा साबुन यूज़ कर रहे थे, और टॉयलेट सोप में क्या क्या डाला है वो बता दीजिए, इसका क्या साइड इफेक्ट, क्या नुकसान है वो बता दीजिए। तो वो बंदा भी फिर यही लेगा, क्या डीएक्सन का ही। चाय के बारे में बताइए, असली और नकली चाय के बारे में। असली चाय जिसका पहचान है registration number tea board of India का, और उनके जो चाय पीते थे उसमें वो मिलेगा नहीं, तो कहना है इस चाय से ये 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 नुकसानात होंगे, बड़ी बड़ी बीमारियां होंगे, फिर आपको हॉस्पिटल जाना पड़ेगा, फिर वहाँ दवाइयाँ लेनी पड़ेंगी, वगैरह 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 बता दीजिए उनके। फिर वो कहेगा नहीं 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 मुझे तो यही यूज़ करना है। बस यूज़ करने के लिए उसको यूज़ कराते रहिए, फिर तीन महीने के बाद उनसे रिजल्ट लीजिए कि भाई जनाब अगर आपको डिस्काउंट पे मिल जाए, तो क्या पूरी ज़िंदगी इसको खाना पसंद करेंगे? कहाँ? फिर उनको लाना है कहाँ पे? स्टॉक पॉइंट पे, अपने घर नहीं, स्टॉक पॉइंट पे। स्टॉक पॉइंट पे लाने का एक मकसद है, वो बताऊंगा। <clears throat> जितने लोगों को रजिस्ट्रेशन कराएं उन तमाम लोगों को स्टॉक पॉइंट पे ही रजिस्ट्रेशन कराएं और साइन भी वहीं करवाएं उनसे, ओके। और मार्केटिंग प्लान भी बताएं उनको, पहले तो मीटिंग होंगी, समझाएंगे, मार्केटिंग प्लान बताएंगे, कंपनी का रूल बताएं, उसमें आएंगे तो साइन करवाइए करवाइए। अब आपका काम हो गया ख़त्म। क्या काम खत्म हो गया? प्रोडक्ट उनके घर पहुंचाने का काम खत्म। अब आप वो बंदा खुद जाएगा और प्रोडक्ट लेंगे। अब आप ऐसे ही दूसरे घर तलाश कीजिए, अब नए घर की तरफ जाइए। एक तरफ तो आपका काम हो गया, अब दूसरी तरफ आप जाएंगे। इस तरीके से आप सिलसिला को बढ़ाते जाइए, कंटिन्यू करते जाइए। अगर आप चाहते हैं कि डीएक्सन में हमें पच्चीस हज़ार से ज़्यादा रुपये, एक लाख से ज़्यादा रुपये आए, तो ये आप तरीका अपनाइए, ठीक है। और अगर आप घर में ही रजिस्ट्रेशन कराते हो, सारा चीज़ घर में ही लेते हो, तो वो बंदा कभी भी वहाँ नहीं जाएगा स्टॉक पॉइंट। बार बार कहेगा आप ही माल ला दो, आप ही माल ला दो। कभी उधार हो गया ना तो उधार देना, ग्राहक होना जो होता है ना, वो बिल्कुल वैसा ही हो जाएगा। कभी पैसा देंगे, कभी नहीं देंगे, कभी ज़्यादा हो जाएंगे फिर नहीं देंगे, फिर लड़ाई झगड़े होंगे, फिर आपका टीम भी गई। इसलिए सीधे स्टॉक पॉइंट पे बुलाना, स्टॉक पॉइंट से उसको लाना। और आपसे कहे कि मुझे प्रोडक्ट ला दो, तो क्या करना है कि अभी तो मैं यहाँ पर हूँ, अभी मैं ला नहीं सकता, मैं फ़ोन कर देता हूँ स्टॉक पॉइंट वाले को, ठीक है, हाँ आपको वो सर्विस दे देंगे। तो ठीक है, आपके पास एक बंदा भेज रहा हूँ, आ रहा है, उनको आप पैसा दे दीजिएगा, वो आपको प्रोडक्ट ला देगा। तो इस बहाने से वो पैसा पहले दे देगा और दूसरे बंदे उसको ला के दे देगा। और ये हम आपको ही करना है, आप ही का बंदा होना चाहिए। ये क्यों कर कह रहा हूँ? ताकि आपका पैसा ना फंसे, ओके, इस बहाने से। और 25 से 40-50 रुपये उनको होम डिलीवरी चार्ज भी ले लीजिए। ऐसा क्यों कह रहा हूँ जनाब? क्योंकि कल वो पचास रुपये होम डिलीवरी चार्ज नहीं देना चाहते और ना चाहेंगे तो क्या होगा फिर? वो खुद जाएगा। यही तो हमारा मकसद है कि ये खुद वहाँ लेने जाएँ सर्विस सेंटर, ताकि हमारा काम आसान हो, हम आगे जाएं और उनके लोगों के जो संपर्क में आते हैं उन लोगों को टीम बनाने में कोशिश करें, उन्हीं के लोगों को उन्हीं के टीम में, ना कि आप कहीं और जगह जोड़ दो। ऐसा गलती कभी मत कीजिएगा जनाब। कोई भी डीएक्सन वाले उनके जितने भी संपर्क में आए यार दोस्त, उनको अगर आप समझा रहे हैं तो उन्हीं की टीम में जोड़िए। और वो इंसान खुद कह रहा है कि ये मेरा बंदा है, इनको आप समझाओ, उसने लिस्ट भी दिया है, और उनको साथ लेके जाना, अकेला नहीं जाना कभी भी, नई जगह में उनको ज़रूर लेके जाना, तो उसको सीखने का मौका मिलेगा। अच्छा, दूसरी बात, सीखने का मौका मिलने के साथ साथ में उसको भरोसा भी होगा, यकीन होगा, क्योंकि नेटवर्किंग और डीएक्सन में विश्वास और भरोसा बहुत ज़रूरी है। अगर भरोसा विश्वास थोड़ा सा भी कम हुआ ना, वो ये रोग बहुत खतरनाक है। यही शक वाला रोग लग जाए कि ये हमारे साथ, तो वो धीरे धीरे बड़ा हो जाता है, एक दिन वो छोड़ ही देता है। ये हमारे तजर्बे में आए हैं, बहुत सारे लोगों को शक था, यार डीएक्सन के प्रोडक्ट पहले अच्छा था, अब ऐसा होने लगा, अब वो थोड़ा सा शक हो गया, अब शक होते हैं तो कोई दूसरी कंपनी वाली आ गए तो फट उधर पहुंच गए, बाद में फिर कंपनी का प्रोडक्ट थोड़ा और क्वालिटी अच्छी हो गई, फिर वापस आ गए। अब इतने देर उसने पैसा बर्बाद किया, टीम को तोड़ा, कंपनी की की तरफ से नोटिस गया, शर्मिंदगी हुई, और फिर आया यहीं पे, तो अब वो वैसी इज्जत नहीं मिलेगी, खुद ही एहसास होगा। तो ऐसी गलती ना करें, शक के बीज डालने के बाद ऐसा होता है, ऐसे शक हो जाने से। अगर आपके अंदर <coughs> छः चीज़ें हैं तो आप कोई शक की गुंजाइश भी नहीं है और आप सक्सेस हो जा हो सकते हो। जानते क्या है? अपने काम के प्रति लगन, जुनून, पागलपन। आप जो काम कर रहे हो इसके लिए आपको पागल हो जाना चाहिए, बिल्कुल नशे में रहना चाहिए, ताकि कोई दूसरा नशा वाला आए यूं कहे तो आपको समझ में ही नहीं आए। मतलब दूसरी कंपनी वाले अगर आ जाए और कहे तो आप तो नशे में हो, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा वो क्या बक रहा है। तो ऐसा आपके अंदर जुनून होना चाहिए, पागलपन होनी चाहिए। धैर्य रखने की काबिलियत, क्या मतलब? आपके अंदर इतना बर्दाश्त करने की क्षमता होनी चाहिए, आपके अंदर ऐसी काबिलियत होनी चाहिए जिससे कि आप बर्दाश्त कर सको। अपने काम पर विश्वास रखना, संघर्ष करने की हिम्मत रखना, बुरी आदतों का त्याग करना, हद से ज़्यादा मेहनत, मतलब मेहनत आपको बहुत ज़्यादा करना है, बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा। अगर आप वाकई में करते हो ना तो आपको सफलता मिलेगी। अगर मेहनत हल्का फुल्का करेंगे तो हल्का फुल्का मिलेगी सफलता। फिर आप कहोगे डीएक्सन में पैसे नहीं है, बाद में ये कहोगे डीएक्सन में बहुत पैसे हैं। बस हद से मेहनत करने वाला आना चाहिए इसमें। और बुरी आदतों का जो त्याग करता है, छोड़ देता है, वो डीएक्सन में टिकता है, ये कामयाब भी होता है। बुरी आदत क्या है? बहुत सोना, है ना, और रोज़ाना हम होम मीटिंग ना करना, ट्रेनिंग मीटिंग में ना जाना, ना सुनना, और कंपनी के रूल के अनुसार हम काम ना करना, ये सब बुरी आदत है। संघर्ष करने की हिम्मत रखना, आगे की मुझे तो बहुत काम करना है। अगर आपके अंदर ऐसी क्षमता नहीं है, हिम्मत नहीं है, तो आप आगे नहीं बढ़ सकते। और अपने काम पर विश्वास रखना, अगर आपको विश्वास भी नहीं है तो आप नहीं पढ़ सकते। अभी मैंने क्या कहा था, विश्वास, विश्वास में कमी आ गई ना, आप एक दिन ख़त्म, मतलब इस कंपनी से निकल जाओगे, किसी भी कंपनी से आप निकल सकते हो अगर आपके विश्वास की कमी आ गई तो। और सारी बातों में मिला जुला के निचोड़ यही है, लगे रहो लगे रहो मुन्ना भाई, मतलब आप लगे रहोगे, मैराथन के दौड़ में जाते रहोगे, चलते रहोगे, मंजिल पे पहुंच जाओगे। मगर इसमें दरमियानी चाल होनी चाहिए, बहुत तेज़ नहीं दौड़ना चाहिए कि एक दिन में हम दस पंद्रह बीस सौ लोगों गए और दूसरे दिन में ऐसे और देखा रिजल्ट आठ दिन के अंदर, महीने के अंदर कुछ भी नहीं आ रहा है। ये बहुत तेज़ दौड़ा आपने, अब आपका मन करेगा यार बेकार है। हम कहते हैं जितना आपको आसानी से मज़े लेते हुए, है ना, खुशी ले हो प्राप्त करते हुए लोगों से मिलिए यार, दोस्ती दोस्ती बनाइए और कॉफ़ी वगैरह पीजिए पिलाइए, धीरे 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 आगे बढ़िए, तब जाके आपको सफलता मिलेगी। और अगर आप रफ्तार में जाएंगे, रफ्तार में तो बहुत सारे लोगों की जान चली गई है, बसें के बसें, ट्रेन के ट्रेन, मार बाइक साइकिल सवारी, जितने भी लोग हैं दौड़ने वाले रफ्तार में, क्योंकि नेचर देखो ये ज़मीन है, ये घूम रही है, चल रही है, तैर रही है, अंतरिक्ष में हम लोग हैं, तो आपको पता चलता है क्या कि बहुत तेज़ आ रही है। भाई इस नेचर से हमें सीखना है, अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की बनाई हुई निज़ाम से हमें सीखना है। सूरज चांद को देखो, एक जगह, एक ही जगह दिखता है, मगर नहीं, सारे तैर रहे हैं। तो दरमियानी चाल चलना है, ना कि बहुत स्लो ना कि बहुत फास्ट। तो DXN company में आप एक लाख और एक लाख और पच्चीस हज़ार जितना चाहो इनकम करो, बस रूल यही अदा करना है जैसे मैंने बोला। तो मुझे उम्मीद है जुबैदा खातून को हमारी वीडियो पसंद आई होंगी, पसंद आई तो नीचे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और भी इसी तरीके से सवाल करने के लिए नीचे कमेंट कीजिए। थैंक यू, शुक्रिया। मेरा व्हाट्सअप नंबर भी संपर्क कर सकते हैं, ट्विटर पे भी संपर्क कर सकते हैं और इंस्टाग्राम, फेसबुक, लिंक्डइन और बहुत सारी जगहों में आप संपर्क कर सकते हैं। किसी भी तरीके से हमसे संपर्क करके हमसे बातचीत कर सकते हैं। सीधा साधा माध्यम है आजकल व्हाट्सअप और नीचे कमेंट करके। व्हाट्सअप पे तुरंत रिप्लाई होती है और जो पूछते बताते हैं। कॉल बिल्कुल ही ना करें, ओके। करें तो व्हाट्सअप करके कीजिए। अगर मैं समझूंगा कॉल पे आप बात कर सक करने के लायक मतलब ज़रूरत है आपको तो मैं करूँगा, खुद करूँगा वापस। अगर नहीं व्हाट्सएप पे ही आपका काम चल सकता है तो व्हाट्सएप ही काम कीजिए। ऐसा क्यों कह रहा हूँ जनाब? क्योंकि कॉल मेरे पास बहुत आते हैं, दूसरी बात हमारे पास काम भी बहुत होते हैं, मुझे अकेला खुद ही सब काम करना पड़ता है, ओके। इसलिए टाइम भी हमारे पास कम होता है। मैं अकेला रहता हूँ, मेरे बीवी बाल बच्चे सब गाँव में हैं, तो आ सकता है अकेला बंदा ड्यूटी करना, डीएक्सन भी करना और खाना बनाना, यानी ए टू जेड अकेला खुद ही सब काम करना, खाना भी बनाना पड़ता है मुझे, तो आप सोच सकते हैं। इसीलिए आप व्हाट्सअप क्या कीजिए, बस इंशाल्लाह इसी तरीके से आपको अच्छी अच्छी बातें बताता रहूँगा। थैंक यू, शुक्रिया।